अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू मकसद। आज हम एग्जाम्पल 2.4 सॉल्व करने वाले हैं। एग्जाम्पल 2.4 में हमसे electron configuration लिखने कहा जा रहा है और क्वेश्चन में तीन चीज़ें गिवन है। पहली चीज़ है सल्फर, जिसका एटॉमिक नंबर गिवन है 16। दूसरी चीज़ गिवन है सोडियम, बट सोडियम का आयन गिवन है, यानी Na पे प्लस वन चार्ज है। इसका एटॉमिक नंबर क्वेश्चन में गिवन है 11। तीसरी चीज़ गिवन है क्लोरीन, बट क्योंकि ये माइनस वन चार्ज के साथ है तो इसे पढ़ा जाएगा क्लोराइड आयन, और क्लोराइड आयन का या क्लोरीन का एटॉमिक नंबर हमें क्वेश्चन में गिवन है 17। इन तीनों के लिए हम electron configuration लिखने वाले हैं। तो क्योंकि सल्फर न्यूट्रल है, यानी अगर एटॉमिक नंबर 17 है तो इलेक्ट्रॉन्स और प्रोटॉन्स दोनों बराबर होंगे। एटॉमिक नंबर प्रोटॉन्स की तादाद को शो करता है, तो यानी अगर 16 प्रोटॉन्स हैं और कोई चार्ज नहीं है, यानी 16 ही इलेक्ट्रॉन होंगे। अब सीक्वेंस हमारे पास कुछ इस तरह से, जो कि हमें ऑफबाउ प्रिंसिपल से ऑब्टेन होती है, one S, two S, two P, three S, three P, four S, three D and so on. अब यहाँ कैपेसिटीज़ ये हैं कि भाई एस में 2 इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं, पी में 6 इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं, डी में 10 इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं और एफ में 14 इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं। तो हम स्टार्ट करेंगे यहाँ सल्फर के लिए। 16 इसका एटॉमिक नंबर है, तो सबसे पहली जो चीज़ लिखी जाएगी electron configuration सीक्वेंस के हिसाब से वो वन एस है। अब एस की कैपेसिटी क्योंकि 2 है तो एस में मैं यहाँ पे 2 इलेक्ट्रॉन फिल कर दूंगा। ये वन एस टू यानी फर्स्ट ऑर्बिटल कंप्लीट हो गया। इसके बाद टू एस है, टू एस अगेन एस है, कैपेसिटी फिर 2 है, यहाँ हम 2 लिख देंगे, ये फिर फिल हो गया, यानी 4 इलेक्ट्रॉन मैंने यूज़ कर लिए, टोटल 16 थे जिसमें से 4 यूज़ हो गए, अभी भी 12 है मेरे पास। अच्छा, अब टू एस के बाद बारी है टू पी की, यहाँ टू पी लिख दूंगा। पी की कैपेसिटी 6 है, यानी पी में 6 इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं, तो 2 और 2 यानी 4 इलेक्ट्रॉन यहाँ यूज़ हो चुके हैं, यहाँ 6 लिख दूंगा, तो 16 में से 10 इलेक्ट्रॉन यूटिलाइज हो गए। और टू पी के बाद बारी आती है थ्री एस की, थ्री एस अगेन टू, तो यहाँ फिर से 2 लिख दूंगा। कितने इलेक्ट्रॉन यूज़ कर लिए हमने, 2 और 2 4, 4 और 6 10, 10 और 2 12 इलेक्ट्रॉन हम यूज़ कर चुके हैं, टोटल 16 है यानी 16 है। अब इसके बाद बारी है थ्री पी की, थ्री पी, पी की कैपेसिटी तो 6 है लेकिन अवेलेबल इलेक्ट्रॉन ही 4 है, यानी 16 में से अगर मैंने 12 यूज़ कर लिए हैं यहाँ इन सारे ऑर्बिटल्स में जो इलेक्ट्रॉन यूज़ किए उनका टोटल बनता है 12, तो 16 में से अगर मैं 12 यूज़ कर चुका हूँ तो मेरे पास बचे ही 4। पी में आ सकते हैं 6, लेकिन क्योंकि अवेलेबल 4 हैं या बचे 4 हैं तो मैं 4 ही लिखूंगा यहाँ पे। तो ये सल्फर की electron configuration हो गई। अगर सल्फर पे कोई चार्ज नहीं होगा तो electron configuration ऐसे ही लिखी जाएगी। अब Na पे प्लस वन लिखा हुआ है, अब Na पे प्लस वन का मतलब ये है कि सोडियम ने एक इलेक्ट्रॉन लूज कर दिया, करेगा तो उस पर प्लस वन चार्ज आएगा। तो इलेक्ट्रॉन लॉस की वजह से यहाँ पे प्लस वन चार्ज है, तो इलेक्ट्रॉन अब 11 नहीं बचे, 11 में से एक इलेक्ट्रॉन जा चुका है। जब ये न्यूट्रल होता तो हम कहते हैं 11 प्रोटॉन्स हैं, 11 इलेक्ट्रॉन्स हैं, बैलेंस है कंडीशन। प्लस वन का मतलब ये है कि इसमें एक प्रोटॉन ज़्यादा है और हमें तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखनी है। प्रोटॉन ज़्यादा है, दूसरे सेंस में ये कहा जा सकता है कि इलेक्ट्रॉन कम है। इलेक्ट्रॉन कितने हो जाएंगे? अगर न्यूट्रल होता तो 11 होते हैं, प्लस वन का मतलब एक कम है तो 11 नहीं होंगे बल्कि इलेक्ट्रॉन्स हो गए 10। तो electronic configuration 10 इलेक्ट्रॉन्स के लिए लिखी जाएगी। वन एस टू जैसे पहले लिखा था, टू एस टू जैसे पहले लिखा था, टू पी सिक्स, यहाँ तक 10 इलेक्ट्रॉन कंप्लीट हो गए, दो और दो चार, चार और छः दस, दस ही इलेक्ट्रॉन एन ए प्लस में थे, 10 कंप्लीट हो गए। ये एन ए प्लस वन की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो गई। अब सी एल माइनस वन की बारी है। माइनस वन का मतलब अब ये एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन इसमें एडेड है, तो ये 17 की जगह 18 हो जाएगा, जिसके लिए हम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ऐसे लिखेंगे, one S two, two S two, two P six, यहाँ तक देखें 10 इलेक्ट्रॉन हो गए, three S two, three P six, यानी इस सीक्वेंस के हिसाब से हम यहाँ तक पहुँचेंगे। तो इलेक्ट्रॉन्स काउंट करते हैं, दो और दो चार, चार के बाद यहाँ फिर छः, चार और छः दस, यहाँ दो है, दस और दो बारह, और यहाँ पे कितना है छः, बारह और छः अठारह। सेवनटीन एटॉमिक नंबर था। माइनस वन का मतलब ये है कि इस टोटल प्रोटॉन्स की तादाद को एटॉमिक नंबर कहा जाता है, और जब न्यूट्रल एटम होता है तो प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन्स बराबर होते हैं। माइनस वन का मतलब एटम न्यूट्रल नहीं है, इलेक्ट्रॉन एक एक्स्ट्रा है, तो प्रोटॉन्स की तादाद तो अभी भी 17 रहेगी क्योंकि एटॉमिक नंबर का इलेक्ट्रॉन से कोई डायरेक्ट ताल्लुक तो है नहीं। तो माइनस वन का मतलब अब इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा आ चुका है, तो अब इलेक्ट्रॉन 17 नहीं है 18 है, तो 18 इलेक्ट्रॉन्स के लिए इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ये बन जाएगी।
maqsad app को एंड्रॉयड फ़ोन पे इंस्टॉल और लॉगिन करने का तरीका। प्ले स्टोर पे जाएं, maqsad app सर्च करें, इंस्टॉल पे क्लिक करें। इंस्टॉल करने के बाद maqsad app खोलें। अकाउंट बनाने के लिए गेट स्टार्टेड पे क्लिक करें। अपना मुल्क सेलेक्ट करें और मोबाइल नंबर डालें। फ़ोन पे दिया गया वेरिफिकेशन कोड एंटर करें। अपना ग्रेड या कोर्स सेलेक्ट करें। अपना ग्रुप सेलेक्ट करें। अपना बोर्ड सेलेक्ट करें। आपका लॉगिन कंप्लीट हो चुका है।